पुस्क्राइब करिए मिस्टर टेकी को और बेल आइकन को दबाईए मेरी वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले सच अकाल दोस्तों मेरा नाम है गुर्पीट सिंग और आप देख रहे हो मिस्टर टेकी तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ most demanding वीडियो जो है OPPO F7 के बैटरी डिस्चारजिंग टेस्ट की दोस्तों जब मैंने OPPO F7 का बैटरी चारजिंग टेस्ट बनाया था तो बहुत लोगों ने मुझे comment section के अंदर ये बोला था कि आप इसका बैटरी डिस्चारजिंग टेस्ट बनाये तो दोस्तों ये लोग मैं लेके आ गया और यहां पर मैं एक massive बड़ा comparison करने जा रहा हूँ यहां पर दोस्तों मेरे पास 5 फोन और है OPPO F7 के साथ एक है Nokia 6, दूसरा है Moto G5S Plus, तीसरा है Mi A1, चौतर है Redmi 5 और लास्ट डिवाइस है Samsung Galaxy J7 Pro यहां पर मैंने stopwatch के लिए लिया है Infinix Hot S3, बात करते हैं इन फोन में लगी battery sizes की, तो Nokia 6 के अंदर हमें देखने को मिलती है 3000 mAh की battery, Moto G5S में भी 3000 mAh की battery लगी है, OPPO F7 में लगी है 3400 mAh की battery, और MI A1 में लगी है 3080 mAh की battery, Redmi 5 में लगी है 3300 mAh की battery, और Samsung Galaxy J7 Pro में लगी है 3600 mAh की battery, यहां पर दोस्तों मैंने सारे phones को 100% चार्ज करके switch off कर दिया था, तो चलिए पहले switch on कर लेते हैं सारे phones को, यहां पर दोस्तों आप देख सकते हो, सारे phones पूरे 100% चार्ज है, तो दोस्तों यहां पर अब हम टेस्ट को स्टार्ट करते हैं, यह टेस्ट मैं 3 पार्ट में डिवाइड करूँगा, पहला होगा एक YouTube की वीडियो चलाएंगे 3 घंटे के लिए, और उसके बाद 2 घंटे के कैमरे की वीडियो रिकॉर्णिंग को और करेंगे, और लास्ट में सारे phones के अंदर हम Asphalt 8 की गेम को प्ले करेंगे तब तक, जब तक की phone switch off नहीं हो जाते, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं एक YouTube की वीडियो को, तो यहां पर मैंने पहली सी एक YouTube की वीडियो को डाउनलोड रखा था, क्यूंकि कभी कभार Wi-Fi के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, तो मैंने ही चाहता कि जो टेस्ट है वो unfair हो, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इस टेस्ट को, तो दोस्तों यहां पर मैं सारे phones की जो brightness है, वो maximum level पे कर देता हूँ, तीन घंटे बाद आके देखते हैं कि कितना बैटरी ड्रॉफ हमें देखने को मिलता है इन छे फोन्स, तो यहां पर तीन घंटे पूरे हो जाते हैं स्टॉपवास के अंदर, तो यहां पर दोस्तों जो मैं बैटरी देखने को मिलती है, Nokia 6 के अंदर वो है 39%, Moto G5S Plus में है 53%, Oppo F7 में है 47%, Mi A1 के अंदर है 49%, और Redmi 5 में है 56%, और यहां पर Samsung Galaxy J7 Pro में है 66%, तो दोस्तों अगले 2 घंटे के लिए Camry की वीडियो रिकॉर्णिंग को आउन करते हैं, और फिर आके देखते हैं कि कितनी बैटरी बचती है सारे फोन्स में, यहां पर दोस्तों 4 घंटे 12 मिनिट के अंदर Nokia 6 Switch Off हो जाता है, यहां पर दोस्तों 5 घंटे कुछ और ही देल में हो जाएंगे, तब आके चेक करेंगे कितनी बैटरी हमें देखने को मिलती है, बाकि इन 5 फोन्स में, पर दोस्तों 5 घंटे पूरे हो जाते हैं, स्टॉक वाच के अंदर चलिए पहले कैमरा की वीडियो रिकॉर्डिंग को बंद कर देते हैं, और स्टॉक वाच को भी दो मिंट ले रोक लेते हैं, अब चेक कर लेते हैं कि पांचो फोन्स के अंदर कितनी बैटरी बची हुई है, यहां पर दोस्तों दो घंटे की कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद जो हमें बैटरी देखने को मिलती है, मोटो जी फाइफ एस प्लस में, वो है तीन परसेंट, ओपो एफ सेवन में रह गी है आट परसेंट, माई एवन के अंदर रह जाती है नौ परसेंट, और रेड्मी फाइफ में है अभी सोला परसेंट, और सेमसंग गिलेक्सी जे सेवन प्रो में है 31 परसेंट बैटरी, तो नोकिया 6 जो है वो चार घंटे 12 मिनिट के अंदर सुच आफ हो गया था, हमारे बोलते बोलते ही देख लो दोस्तों यहाँ परसेंट बैटरी रह गया है, मोटो जी 5S Plus में, हो सकता है कि अगले टेस्ट स्टार्ट करते ही यह फोन भी सुच आफ हो जाए, तो चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट यहाँ पर Asphalt 8 की गेम को प्ले करते हैं तब तक, जब तक की फोन स्विच आफ नहीं हो जाते, तो चलिए दोस्तों अब गेम को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कौन सा फोन सबसे पहले स्विच आफ हो जाता है, तो यहाँ पर दोस्तों पाच घंटे चार मिनिट के अंदर Moto G5S Plus भी स्विच आफ हो जाता है, तो चलिए दोस्तों अब गेम को कॉंट्यूने रखते हैं और देखते हैं इन चारों फोन्स को और कितना टाइम लगता है स्विच आफ होने में, यहाँ पर दोस्तों पाच घंटे 16 मिनिट के अंदर OPPO F7 जो है वह बूरा स्विच आफ हो जाता है, अब हमारे पास जो डिवाइस रहे गए हैं वो है तीन डिवाइस एक है MI A1 लोग बोलते बोलते ही MI A1 भी स्विच आफ हो गया, यह भी पाच घंटे 16 मिनिट के अंदर स्विच आफ होता है, तो दोस्तों आप टेस्ट को continue रखते हैं और देखते हैं कि Redmi 5 को कितना टाइम लगता है स्विच आफ होने में, तो दोस्तों यहां पर 5 घंटे 49 मिनिट के अंदर MI A1 भी स्विच आफ हो जाता है, अब हमारे पास सरफिक लास डिवाइस रहे गया है, वो है Samsung Galaxy J7 Pro, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, 19% अभी बैटरी बची हुई है Samsung Galaxy J7 Pro में, इसको तो कम से कम अभी आता पूना घंटा और लगेगा स्विच आफ होने में, तो चलिए अब टेस्ट को continue रखते हैं, और वेट करते हैं कि यह कब स्विच आफ होता है, तो यहाँ पर दोस्तों 6 घंटे 35 मिनिट के अंदर, Samsung Galaxy J7 Pro भी स्विच आफ हो जाता है, तो दोस्तों अब हमारा जो बैटरी डिस्चार्जिंग टेस्ट है, वो कम्प्लीट हो जाता है, दोस्तों अगर मैं यहाँ पर बात करूं, कौन सा फोन सबसे पहले स्विच आफ हुआ, वो था Nokia 6, 4 घंटे 12 मिनिट में यह स्विच आफ हो गया था, सेकंड राउंड में ही स्विच आफ हो गया था, यह थर्ड राउंड तक तो पहुंचा ही नहीं हो, और जो स्विच आफ हुआ वो था Moto G5S Plus, 5 घंटे 4 मिनिट में, दोनों exact same time पे स्विच आफ हुए, 5 घंटे 16 मिनिट में, और Redmi 5 जो स्विच आफ होता है, वो है 5 घंटे 49 मिनिट के अंदर, और लास्ट में जाके स्विच आफ होता है, Samsung Galaxy J7 Pro, 6 घंटे 35 मिनिट के अंदर, तो दोस्तों ये थी battery discharging test video of Oppo F7, और एक comparison बाकी phones के साथ, बताया है दोस्तों वीडियो कैसा लगा, सबसे पहले तो प्लीज यार अगर आपको वीडियो पसंद आती है ना, प्लीज लाइक जरूर करो, मैं इस बारे भी aim नहीं रख रहा, अगर आपको ऐसा लगता है कि इ 13 बजए बैठा हुआ था इस वीडियो को बनाने में, अब आराउंड 10 बजने वाले हैं, वीडियो बनाते बनाते तो प्लीज यार बहुत जादा महनत लगती है ये वीडियो को बनाने में, और दोस्तों जब भी आप ऐसी वीडियो पी उपा लाइक करते हो, कमेंट करते हो शेर करते हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी महनत जो है, वो वेस्ट नहीं जाती, और दोस्तों मुझे ये ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट सेक्शन के अंदर, और अगर आप कोई और वीडियो देखना चाहते हो, अपनी मरजी की, तो उसको भ ढूली मरें प्रद bueno-बताना चाहते हो, अभ out और सोथ, वेस्तों मुझे झाई चाहते हो, और बताना चाहते हो, तो मुझे ये जापको कैसी में तोस्तों मुझे जाता है